इन दिनों हमारे इंडिया में काफ़ी तेज़ी से एक चीज़ वायरल हो रहा है, वो है Rahul Gandhi जी का पोर्टफोलियो। आखिर Rahul Gandhi जी का पोर्टफोलियो में ऐसा है क्या इतना तेज़ी से जो वायरल हो रहा है, और क्या है ये पोर्टफोलियो? इस वीडियो में आपको Rahul Gandhi जी का पोर्टफोलियो के बारे में बताऊंगा और मैं आप लोग को ये भी बताऊंगा Rahul Gandhi जी ने कौन-कौन से स्टॉक को खरीदा है और कौन-कौन से Mutual Fund में इन्वेस्ट किया है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं Rahul Gandhi जी का पोर्टफोलियो है क्या, इसका मतलब क्या है। देखो, अभी तो आप लोग को पता है कि लोकसभा इलेक्शन होने वाला है, तो जितने भी कैंडिडेट है उन्हें एक एफिडेविट सबमिट करना होता है इलेक्शन कमीशन को, जिसमें लिखा हुआ रहता है उनके बारे में पूरे डिटेल्स, मतलब कि पूरे डिटेल्स लिखा हुआ रहता है, इनकम कहाँ से आ रहा है, किसमें क्या चीज़ में इन्वेस्ट हुआ है। तो Rahul Gandhi जी ने भी एक एफिडेविट को सबमिट किया इलेक्शन कमीशन को, जिसमें उनका एक पोर्टफोलियो को दर्शाया गया है, जिसमें उन्होंने शेयर मार्केट में इन्वेस्ट किया, यानी कि स्टॉक्स में और Mutual Fund में। तो ये काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग जा रहा है क्योंकि उनका जो पोर्टफोलियो वो काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिफाइड है, मतलब कि अलग-अलग जगह पैसा लगा हुआ है और काफ़ी अच्छा पोर्टफोलियो है, इसलिए आप लोग को भी देखना जरूरी है। तो चलिए जानते हैं कौन-कौन से स्टॉक्स और कौन-कौन से Mutual Funds है। सबसे पहले मैं आप लोग को बता दूं, 2014 में भी इलेक्शन था, तो 2014 में Rahul Gandhi जी ने एक एफिडेविट जो सबमिट किया था इलेक्शन कमीशन को, उसमें उन्होंने कहा था कि उनका जो इन्वेस्टमेंट है सिर्फ Mutual Fund में है और उसका अमाउंट था 81 लाख। 2014 में 81 लाख रुपीस उन्होंने Mutual Fund में लगाए थे। फिर उसके बाद आया 2019, उस टाइम भी लोकसभा इलेक्शन था, उसमें भी उन्होंने एफिडेविट सबमिट किया था इलेक्शन कमीशन को, जिसमें उनका जो Mutual Fund है 5.19 करोड़ का हो गया, मतलब कि Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट 5.19 करोड़ हो गया। 2014 में 81 लाख था, जो कि बढ़कर 5.19 करोड़ हो गया, यानी कि टोटल इन्वेस्टमेंट 2019 में 5 करोड़ हो गया, आप लोग एक तरह से मोटा-मोटा कह सकते हैं। 2014 में 81 लाख था और इसमें 5.19 करोड़ हो गया। और मैं बता दूं आप लोग को एक चीज़, और ये दोनों इन्वेस्टमेंट 2014 और 2019 में उन्होंने जहां इन्वेस्ट किया था वो सिर्फ Mutual Fund में किया था, स्टॉक्स में नहीं, सिर्फ Mutual Fund में। फिर आया 2024, यानी कि इस साल उन्होंने जो एफिडेविट सबमिट किया इलेक्शन कमीशन को, उसमें जो अपना इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो दिखाया है, उसमें दिखाया है कि उन्होंने 3.81 करोड़ Mutual Fund में इन्वेस्ट किया है और 4.33 करोड़ स्टॉक्स में इन्वेस्ट किया है। 2024 में उन्होंने 4.33 करोड़ स्टॉक्स में पैसा लगाया, Mutual Fund में तो लगाया लगाया, साथ में उन्होंने दिखाया कि मैंने स्टॉक्स में भी लगाया है, और टोटल जो इन्वेस्टमेंट हो गया 8.41 करोड़। और मैं आप लोग को एक चीज़ बता दूं, मैंने बहुत दिन पहले एक वीडियो देखा था जहां Rahul Gandhi जी कह रहे थे कि Stock Market है ना ऐसा बबल गेम है, मतलब बोल सकते हैं वो एक तरफ से नेगेटिव बोल रहे थे Stock Market के बारे में। वो कह रहे थे कि जो लोग Stock Market में पैसा डालते हैं वो काफ़ी ज़्यादा रिस्की है। मैं बता दूं, देखो वो तो बोले रिस्की है, पता नहीं किस भी रीज़न से बोलेंगे, चाहे पॉलिटिकल रीज़न से बोले होंगे, पर उन्होंने तो खुद Stock Market में इन्वेस्ट करके रखा हुआ है, यानी खासकर स्टॉक्स पे। तो चलिए अब बात करते हैं Rahul Gandhi जी का जो पोर्टफोलियो है उसमें सबसे ज़्यादा पैसा कौन-कौन से स्टॉक्स में लगाया हुआ है। तो मैं इसमें आपको टॉप 5 कंपनी बताता हूँ जिसमें सबसे ज़्यादा पैसा लगा हुआ है। सबसे पहला है पीडीलाइट इंडस्ट्री, जिसमें 44 लाख रुपीज़ लगा हुआ है। पीडीलाइट इंडस्ट्री काम क्या करती है आपको जैसे पता है कि फेविक्विक, फेविकॉल ये सब पीडीलाइट कंपनी की है। तो सबसे ज़्यादा अमाउंट 10% एलोकेशन आप लोग बोल सकते हैं 44 लाख रुपीज़ वो पीडी लाइट में है। मतलब सबसे ज़्यादा पैसा कौन सा स्टॉक में है? पीडी लाइट में। सेकंड स्टॉक के बारे में बात करें तो वो है बजाज फाइनेंस, उसमें 40 लाख रुपीज़ लगा है। आप लोगों को पता है बजाज फाइनेंस काम क्या करती है? फाइनेंस करती है, मतलब एक तरह से कह सकते हैं वो लोन देती है, वो फाइनेंस का काम करती है। फाइनेंस से रिलेटेड जितने भी काम वो बजाज फाइनेंस करती है। और थर्ड स्टॉक के बारे में बात करें तो उसका नाम है एशियन पेंट। एशियन पेंट का तो नाम आप लोग जरूर सुने होंगे, घर में कराते हो ना पेंट, बहुत सारे लोग एशियन पेंट ही कराते हैं घर में पेंट, मतलब कि एशियन पेंट का ही कराते हैं। तो एशियन पेंट में 35 लाख रुपीज़ इन्वेस्ट है। फोर्थ कंपनी के बारे में बात करें तो वो है नेस्ले इंडिया। नेस्ले इंडिया का बात करूँ तो जैसे मैगी हो गया, कॉफ़ी हो गया, ये नेस्ले इंडिया का प्रोडक्ट है। इसमें इनका 34 लाख का इन्वेस्टमेंट है। और जो हमारा लास्ट कंपनी है वो है टाइटन। टाइटन की ज्वेलरी भी आती है, वॉचेस भी आती है। इसमें इनका 33 लाख रुपीज़ इन्वेस्टेड है। तो आप लोग को मैं बता दूं ये 5 स्टॉक में इन्वेस्टमेंट नहीं है, 25 स्टॉक में और इन्वेस्ट है। इसमें देखो मैं बता दूं आप लोग को 25 स्टॉक का मैं बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, तो मैं आप लोग को दे दे रहा हूँ, स्क्रीन पॉज करके आप लोग देख सकते हैं। मैं बता दूं आप लोग को ज़्यादातर जो Rahul Gandhi जी का पोर्टफोलियो है वो जो ज़्यादातर जो पैसा इन्वेस्ट है वो ब्लू चिप कंपनी में, यानी कि ज़्यादातर कंपनी निफ्टी 50 वाली है। निफ्टी 50 में कौन कंपनी आती है? जो इंडिया की टॉप 50 कंपनी है, मतलब टॉप 50 कंपनी वो निफ्टी 50 के अंदर आता है। ज़्यादातर जो Rahul Gandhi जी का पोर्टफोलियो है वो ब्लू चिप कंपनी का स्टॉक्स है। इसमें से 11 स्टॉक जो निफ्टी 50 के अंदर आता है, मतलब 25 स्टॉक में से 11 स्टॉक निफ्टी 50 के अंदर है। और इन्होंने बहुत सारा पैसा स्मॉल कैप में भी लगाया है। तो Rahul Gandhi जी का पोर्टफोलियो में बहुत सारे स्मॉल कैप स्टॉक्स है जिन्होंने काफ़ी तगड़ा वाला रिटर्न दिया है 5 साल में। तो मैं सबसे पहले दो तीन का नाम बता दे रहा हूं आप लोगों को। सबसे पहला है भट्टो एडवर्टाइजिंग, जिन्होंने 5 साल में ये कंपनी ने 928% का रिटर्न दिया है, यानी कि 1 लाख रुपया को इन्होंने 5 साल में 9 लाख बना दिया है। दूसरी कंपनी के बारे में बात करूँ तो उसका नाम है ट्यूब इन्वेस्टमेंट, जिसका 5 ईयर्स का रिटर्न है 834%। और जो तीसरा है उसका नाम है दीपक नाइट्रेट, इसका 5 साल का रिटर्न के बारे में बात करें तो ये 691% का रिटर्न दिया है। और मैं आप लोग को एक चीज़ बताऊं, Rahul Gandhi जी का जो पोर्टफोलियो है उसमें ना ही पीएसयू स्टॉक है, ना ही अडानी का स्टॉक है और ना ही अंबानी का स्टॉक है। तो आप लोग समझ जाओ कोई भी रीज़न हो सकता है, पॉलिटिकल रीज़न हो सकता है या कुछ भी रीज़न हो सकता है। ना ही सरकारी कंपनी के शेयर खरीदे हैं और ना ही अडानी और अंबानी के। तो चलिए अब बात करते हैं Rahul Gandhi जी ने कौन कौन से Mutual Fund में इन्वेस्ट किए हैं। तो सबसे पहला है H D F C small cap regular growth plan, इसमें उन्होंने 1.3 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। स्मॉल कैप मतलब छोटी छोटी कंपनी, जितनी भी छोटी कंपनी है उसमें इन्वेस्ट किया कितना, 1.3 करोड़। समझ गए आप लोग। और बहुत सारे लोग को ना रेगुलर प्लान और डायरेक्ट प्लान में काफ़ी कंफ्यूजन होती है। रेगुलर प्लान वो प्लान होता है जिसको हम लोग ब्रोकर के थ्रू खरीदते हैं, और डायरेक्ट प्लान वो प्लान होता है जिसे हम लोग अपने डीमेट अकाउंट से डायरेक्ट खरीदते हैं, उसे को डायरेक्ट प्लान बोलते हैं, और जो ब्रोकर के थ्रू खरीदेंगे उसे रेगुलर प्लान कहते हैं। तो H D F C small cap regular plan में उन्होंने वन पॉइंट करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है, सबसे ज़्यादा। फिर सेकंड Mutual Fund के बारे में बात करें तो वो नाम है ICICI prudential regular saving fund, इसमें उन्होंने 1.2 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। फिर थर्ड है, उसका नाम है HDFC hybrid डेप्ट फंड, जिसमें उन्होंने 79 लाख रुपीस का इन्वेस्टमेंट किया है। फोर्थ है PPFAS, मतलब कि पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड, उन उसमें उन्होंने 19 लाख का इन्वेस्टमेंट किया है। फिर जो हम लोग का फिफ्थ है उसका नाम है HDFC mid cap fund, जिसमें उन्होंने 19.58 लाख रुपीस का इन्वेस्टमेंट किया है। और जो हमारा सिक्स्थ है वो है ICICI equity and डेप्ट फंड, उसमें 19 लाख का इन्वेस्टमेंट किया है। और फिर हम लोग का जो लास्ट फंड है वो है HDFC small cap direct fund, जिसमें उन्होंने 17 लाख का इन्वेस्टमेंट किया है। तो उन्होंने ज़्यादातर पैसा स्मॉल कैप स्टॉक्स और स्मॉल कैप Mutual Fund में लगाया हुआ है। तो इससे आप लोग समझ सकते हैं इनका जो पोर्टफोलियो है एक तरह से एग्रेसिव भी है और बहुत सारे ऐसे स्टॉक भी खरीदे हैं जो ब्लू चिप है, मतलब कि एक तरह से कह सकते हैं पूरी तरह से डाइवर्सिफाइड है। तो इनका 8.41 करोड़ equity और Mutual Fund में लगा हुआ है। बस इतना ही तो पैसा नहीं है, और भी पैसा है। मैं एक बार आप लोग को उनका पूरा एक संपत्ति के बारे में बता देता हूँ कितना संपत्ति है Rahul Gandhi जी के पास। सबसे पहले कैश के बारे में बात करें तो उनके पास जो कैश है वो 55,000 है, सिर्फ पचपन हज़ार रुपया। और उनके पास बैंक डिपॉजिट यानी कि बैंक में जो पैसा डिपॉजिट करके रखे है वो 26 लाख है। डिवेंचर्स में 1.9 लाख है। शेयर्स में आप लोग को जैसे पता है कि 4.33 करोड़ है। Mutual Fund में 3.81 करोड़ है। एसजीबी में 15 लाख है। ये एसजीबी में 15 लाख रुपीज़ ये क्या चीज़ है? ये बॉन्ड्स होता है, सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड। इसमें होता है क्या कि देखो कोई भी फिजिकल आप लोग सोना खरीदोगे ना तो होगा क्या कि आप लोग जाते हो खरीदते हो, पर उसमें आप लोगों को एक तरह से आप लोग बोलेंगे आपको कब फ़ायदा होगा जब उस सोना का दाम बढ़ेगा। पर एसजीबी में होता क्या है कि इसमें आपको एक फिक्स्ड रिटर्न मिलता है, मतलब कि साल में आपको एक रिटर्न दिया जाता है, आप लोग इसमें इन्वेस्ट करोगे तो। तो इसमें इन्होंने 15 लाख रुपीस का इन्वेस्टमेंट किया है। फिर उन्होंने ज्वेलरी में 4.2 लाख रुपया किया है। NSC postal saving insurance PPF को मिलाकर 61 लाख रुपीस इसमें किया है। फिर उनके पास जो प्रॉपर्टी का वैल्यू है वो है 11.15 करोड़, यानी कि इनका टोटल आप लोग संपत्ति के बारे में बात करें, चाहे Stock Market से लेकर प्रॉपर्टी के बारे में बात करें तो 20 करोड़ का है। और इनका इन्वेस्टमेंट में एक बार नज़र डालो तो हर जगह पैसा लगा हुआ है, स्टॉक्स में, Mutual Fund में, एसजीबी मतलब कि गोल्ड बॉन्ड में, पीपीएफ में, ज्वेलरी में, ये सारे चीज़ एक तरह से कह सकते हैं इनका जो पूरा पोर्टफोलियो है ना, एक तरह से पूरा इन्वेस्टमेंट जो है 20 करोड़ का पूरा डाइवर्सिफाइड है। तो इस तरह से आप लोग को हमेशा रहना चाहिए, ये काफ़ी अच्छा एक तरह से कह सकते हैं पोर्टफोलियो है। और हाँ, एक चीज़ बताना भूल गया, Rahul Gandhi जी का जो इनकम था फाइनेंशियल ईयर 2022 से लेकर 2023 में 1.2 करोड़ था। इनका जो पिछले साल का मतलब कि फाइनेंशियल ईयर 2022 से 5 साल मतलब पीछे के बारे में बात करें तो हर साल 1 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है उन्हें, मतलब एक तरह से इनकम आया है उन्हें। तो ये तो रहा Rahul Gandhi जी का पोर्टफोलियो के बारे में। तो आप लोग को इनका पोर्टफोलियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। तो आप लोग को ये वीडियो कैसे लगी वो भी कमेंट करके बताना। आई होप मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में।